आखिर कुछ ढंग का रिलीज़ हुआ उल्लू जैसे एक प्लेटफॉर्म पर। एज ए कंपेयर अगर मैं करूँ आज तक जो भी उल्लू पर रिलीज़ हुआ, जो सविता भाभी, रीति रिवाज, व्हाटएवर जो भी इस पे, इस प्लेटफॉर्म पे जो भी बी ग्रेड घटिया वाहिया सीरीज़ आती रही, उनसे अगर कंपेयर करूँ इस सीरीज़ को या इस शॉर्ट मूवी को, सीरीज़ तो नहीं है सॉरी, एक शॉर्ट फिल्म है, तो इसको अगर इनसे कंपेयर करूँ तो हाँ कुछ इन्होंने ढंग का दिखाने की कोशिश की। खैर कोई आया होगा ये समझाने, भैया जो तुम दिखा रहे हो वो इतना वाहियात है और इतना घटिया है, कुछ टाइम बाद इस चीज़ का क्रेज़ चला जाने वाला है। क्रेज़ तो क्या है, ये लोग ये देखने वाले भी नहीं हैं, तो कुछ कंटेंट पे काम कर लो। तो इन्होंने थोड़ा बहुत लिखा होगा एक दो पेज में कंटेंट का, यार ठीक है यार यही दिखा दो यार, इतना ही लिखा जा रहा है, तो एटलीस्ट कहेंगे कि हाँ इन्होंने थोड़ी बहुत कोशिश की और कुछ कुछ अपनी वेब सीरीज, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छा दिखा दिया इन्होंने, बहुत एक अलग ही माइंड चेंजिंग चीज़ दिखा दी, दूसरों की थॉट बदलने वाला ऐसा दिखा दिया, ना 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 ऐसा कुछ नहीं दिखाया। हाँ अपनी अगर इसी की जो इसी प्लेटफॉर्म पे आई हुई चीज़ों से कंपेयर करूँ, हाँ उससे कुछ अच्छा इन्होंने दिखाने की कोशिश की है। नमस्कार दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ smartphone, एक शॉर्ट मूवी है उसके बारे में, जिसे डायरेक्ट किया है अंकुश भट्ट ने। इसके अंदर कास्ट है Hina Khan as Suman, Kunaal Roy Kapur as a Chandan, Akashy Oberoi. कहानी की बात करें तो Suman की शादी होती है चंदन से, और Suman जो है वो एक छोटे से गांव में, तो चंदन मुंबई में काम करता है, तो शादी करके उसे मुंबई में लेके आता है। Suman खुश है और चंदन भी उसका बहुत ध्यान रखता है, लेकिन चंदन में एक बुराई ये है कि वो पत्ते खेलता है और जुआ खेलते वक्त उसका मतलब ध्यान इतना सिर्फ और सिर्फ पत्तों की तरफ रहता है, उसे पता नहीं होता है वो किसको दांव पे लगा रहा है, कितने रुपए दांव पे लगा रहा है, बस उसके बीच में कोई नहीं आना चाहिए। तो इस बीच वो Suman इसकी अपने पति की ये गंदी आदत वो छुड़वाना चाहती है। अब कैसे छुड़वाती है, वो एक उसके पास एक smartphone आता है, तभी इस सीरीज़ का नाम smartphone है। इसको इसका पति यानी चंदन smartphone गिफ्ट करता है और ये चंदन के दोस्त से एक डील करती है, पता नहीं डील करती है नहीं करती है, ऐसा दिखाया नहीं करता, दिखाया तो गया नहीं, खैर मैं अपनी तरफ से ज्यूम कर रहा हूँ क्योंकि लास्ट में ऐसा मुझे लगा कि वो डील करती है। तो एक दिन वो खेल रहे होते हैं, तो लास्ट में जब चंदन सब कुछ हार गया होता है तो अपनी वाइफ को दांव पे लगा देता है, और जब उसका दोस्त कहता है कि अब पत्ते खोलने की बारी आती है तो पीछे से वो smartphone में से चंदन के, क्योंकि Suman जो है वो चंदन के पीछे ही खड़ी होती है और देख देख के पता है उसे पता चल रहा है कि चंदन के पास कौन से पत्ते आए हैं, तो वो पीछे से देख रही होती है और उसमें से उनको देखकर smartphone, अपने smartphone में व्हाट्सएप चलाकर उसके दोस्त को वो फॉरवर्ड कर रही थी कि इसके पास ये ये बातें, ताकि तभी तो वो सारे के सारी चीज़ें हार रहा था।
और लास्ट में जब वो अपनी वाइफ को हार जाता है एक रात के लिए, खैर मुझे नहीं पता कि उस उन दोनों के बीच में कुछ होता है, मतलब कि चंदन के दोस्त के बीच में या चंदन की वाइफ के बीच में कुछ होता है या नहीं होता, लेकिन दिखाया ये गया है कि सुबह होती है तो अब चंदन बिल्कुल बदल चुका है, वो पत्ते खेलना बिल्कुल नहीं चाहता। अब इतना टाइम बीत चुका होता है, बाद में दिखाते हैं इतना टाइम बीत चुका है क्योंकि पत्तों से नफरत हो गई, पत्ते खेलना उसने छोड़ दिया। ये सिर्फ और सिर्फ smartphone की वजह से हुआ है जिसने लोगों को स्मार्ट बना दिया। तो अगर इसका एक पॉजिटिव वे देखें तो इसमें जुए को, जुए की एक गंदी लत के बारे में इन्होंने बोलने की कोशिश की है, बस एक यही पॉजिटिव है। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट ये देखें कि इन्होंने वुमेन को एज ए सेक्सुअल मटेरियल की तरह यूज़ नहीं किया है। मतलब ऐस-, मुझे ऐसा कहीं लगा नहीं वहाँ पर क्या मटेरियलिस्टिक उनका यूज़ कर रहे हो वहाँ पे। अ, बाकी अगर इनकी और बाकी सीरीज देखें तो वो तो घटिया है, उनके बारे में बात भी नहीं करना चाहता अभी यहाँ। तो smartphone कह सकते हैं कि हाँ इन्होंने थोड़ा बहुत अच्छा काम किया है। खैर वो हिना खान को ले रहे थे, तो जब मैंने इसका ट्रेलर देखा था तो मैं ये सोच रहा था कि यार इस जैसे प्लेटफॉर्म पे अब इनका भी आना हो गया क्या, तो ये देखना चाहता था। इसलिए नहीं कि भाई हाँ मैं उल्लू देखता हूँ, नहीं मैं उल्लू नहीं देखता हूँ वहाँ पे उस, उस प्लेटफॉर्म पे। हाँ मुझे चीज़ें पता हैं कि हाँ कौन कौन सी घटिया वाहियात चीज़ें हैं, लेकिन मैं उन्हें नहीं देखता हूँ। कभी कभार जब आ, कुछ होता नहीं, दिमाग और ख़राब करना होता है तो वहाँ चले जाते हैं, वरना टिकटॉक तो है ही, वो टिकटॉक पे छक्के देख लेते हैं। बस यही रीज़न था कि ट्रेलर देख के मैं ये देखना चाहता था कि आखिर इनको क्या ज़रूरत पड़ी इस जैसी सीरीज़, इस जैसे प्लेटफॉर्म पे आने पे। खैर उसमें इतना कुछ दिखाया नहीं गया, कुछ क्या बिल्कुल भी नहीं दिखाया गया। बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।